दुनिया में किसी भी प्रकार का संकट हो, भारत एक ऐसा देश है जो बिना किसी विदेशी सहायता के उस संकट से लड़ सकता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि भारत को कोई भी खाने पीने की चीज बाहर से इंपोर्ट नहीं करनी पड़ती। इसी लिए भारत का दोस्त बनने के लिए दुनिया के कई देश आपस में होड लगाते रहते हैं। तो वह अपने साथ यूरोप में भारत के अलग-अलग प्रकार के मसाले लेकर गया था। जो यूरोप के लोगों को आज भी काफी पसंद आते हैं। भारत के फल और सबजियों की भी गलोबल मार्केट में डिमांड लगातार बढ़ती जा रही। भारत हमेशा से खाने पीने के सामानों का एक बड़ा हब रहा है। नीदरलेंड से लेकर अमेरिका तक भारती फलों और सबजियों की दुनिया भर के बाजारों में मांग बढ़ने से इनकी पैदावर से जुड़े किसानों को सबसे ज्यादा फाइदा मिल रहा। वानिज्य मंत्रालय के आकणों के मुताबिक 2023-24 के अप्रेल फरवरी में भारती फल सबजी के निर्यात में 2022-23 के इन 11 महीने के मुकाबले 15.38 फीसदी की बड़ोतरी हुई है। देश में आंध्रप्रदेश, महाराष्टर, उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश, गुजरात, करनाटक और तमिलनाडू प्रमुखफल उत्पादक राज्ये हैं। वहीं सब्जी का उत्पादन करने वाले राजियों में पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, गुजरात, महाराश्टर और उडिसा भी शामिल हैं। ऐसे में इन राजियों के किसानों और इनके निर्यात से जुड़े व्यापारियों को काफी फाइदा मिल रहा। उत्तर प्रदेश से तो हरी मिर्च से लेकर अलग-अलग तरह की हरी सब्जियों के एक्सपोर्ट में भी लगातार इजाफा हो रहा। यहां से आलू का निर्यात भी हाल ही में शुरू किया गया। वहीं केले के निर्यात पर मौझूदा कारोबारी साल में पच्चास फीसदी से ज्यादा की बड़ोतरी हुई है। वानिज्य मंत्राले के मताबिक फल और सबजी के ग्लोबल मार्किट में फिलहाल भारत की हिस्सेदारी करीब एक फीसदी है। इसलिए फल और सबजी के निर्यात में बड़ोतरी की अपार संभावनाएं मौझूद है। पूरी डेवलिप्मेंट क्या है आए जानते हैं आज की इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करें। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक वक्त ऐसा भी था जब अमेरिका गेहूं के लिए भारत को धमकाता था। तब भारत गेहूं के लिए अमेरिका पर निर्भर हुआ करता था। पाकिस्तान के साथ 1965 की लड़ाई के समय अमेरिका ने भारत को गेहूं न देने की धमकी दी थी। इतना ही नहीं अमेरिका ने तो भारत को भिखारियों का देश तक कहा था। दरसल साल 1966 में ततकालीन प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी अपनी विदेश यात्रा पर गई। तब इंदिरा भले ही पैरिस और लंदन में रुकी थी। लेकिन उनकी इस यात्रा का मुख्य मकसद अमेरिका था। उस समय अपनी खाद्यान न जरूरतों के लिए भारत पूर करने में कुछ शर्तें रख दी थी। लेकिन आज स्थिती एकदम अलग है। रूस यूक्रेन युद्ध के कारण अंतर राश्ट्रिय बाजार में पहले से ही गेहूं की किल्लत थी। जिसकी भरपाई भारत कर रहा था। आपको बता दें कि भारत दुनिया के उन देशों म का उतपादन हुआ था। बहतर और आधुनिक जीवन के लिए हर देश दूसरे देश पर कहीं न कहीं निर्भर करता है। जैसे भारत के पास मसाले ज्यादा हैं तो अपने मसाले विदेशों में निर्यात करता है। क्योंकि हमारे देश में पाए जाने वाले मसाले इतने ख चीनी, आज भारत मसाला उत्पादन में या कहें कि मसाले की फसलों के उत्पादन में पहले स्थान पर आता है। देश, मौरको, एरान, मलेशिया और चाइना जैसे देशों में भी भारतिय मसालों की मांग बड़ी है। ज्यादातर जो यह आसियान देश मसाले उगाते हैं, इनके यहां मसाले काफी कम मात्रा में होते हैं। इनके कमपिटिटिव इन्डियन मसाले एक बहुत ही अलग और यूनीक फ्लेवर आफर करते हैं, तो इन्डियन मसालों की डिमांड पूरे वर्ल्ड में हैं। अगर आंकडों पर नज़र डालें तो साल 2022 और 2023 में भारत से कुल मसालों का निर्यात करीब 10 लाक टन से भी ज्यादा का था, जिसका टोटल रिवेन्यू करीब 3 लाक बिलियन डॉलर्स का था, जिससे आप समझ सकते हैं कि भारत से निर्यात होने वाले मसाले पूरी दुनिय ये बात बताने वाली नहीं है, अब क्योंकि जियोग्राफिकल कंडीशन्स के कारण हर देश में चाय और कोफी तो नहीं उगाई जा सकती है, इसी लिए इनके एक्सपोर्ट इंपोर्ट पर पूरी दुनिया निर्भर करती है, इसी कड़ी में आपको बताएं कि भारत चाय और कोफी एक्सपोर्ट करने में भी दुनिया की टोप कंट्रीज में से एक है, क्योंकि यहां पर असम में सबसे बहतरीन चाय के बागान हैं, तो वहीं साउथ इंडिया में सबसे बहतरीन कोफी के बागान भी पाए जाते हैं, भारत चाय कोफी का उतपादन करने में दुन मिलियन डोलर्स की कोफी का एक्सपोर्ट किया है और ऐसा कहा जाता है कि यूरोप के देश इटली में भारत की कोफी बीन्स का सबसे बड़ा बाजार है इसके अलावा भारत रूस पोलैंड और अमेरिका जैसे देशों में भी अपनी कोफी का निर्यात करता है के बेहतरीन चाय पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट की जाती है। दो हजार बाइश और तेईस में भारत ने करीब 200 मिलियन किलोग्राम चाय पत्ती का निर्याद पूरी दुनिया में किया है। जिसकी कीमत करीब 53,000 करोड है। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि पूरी दुनिया में भारत की चाय और कोफी कितनी इंपोर्टेंट है। दोस्तों, ये तो हो गए, वो कुछ खास प्रोड़क्ट्स जिनके बारे में हमने आपको डीटेल में बताया लेकिन इसके अलावा भी कई ऐसे प्रोड़क्ट हैं जो भारत से भारी मात्रा में पूरी दुनिया में निर्याद किये जाते हैं। पांच साल पहले तक ज्यादातर फल सबजी के निर्याद एशिया और खाड़ी के देशों तक सीमित था। लेकिन अब भारत के फलों का मुख्य खरीदारों में अमेरिका और नीदर लैंड भी शामिल हो गया है। वहीं भारतीय सब्जी का सबसे बड़ा खरीदार ब्रिटेन बन गया है। अगर भारत से फल और सब्जियों के निर्याद की बात करें तो वानिज्य मंत्राले के आंकडों के मताबिक अप्रेल 2023 से फर्वरी 2024 में भारत ने तीन अरब डोलर का निर्याद किया है। जबकि अप्रेल 2022 से फर्वरी 2023 के दौरान दो अरब डोलर कीमत के फल और सब्जी निर्याद किये गए हैं। वैसे यूरोप के बाजार में भारतीय फल और सब्जी के निर्याद को बढ़ाने के लिए सरकारी स्थर पर कई कोशिशें जारी हैं। जल्दी ऑस्ट्रेलिया को भारत से अनार का निर्याद शुरू होने वाला है। दोनों देशों में इस दिशा में सहमती भी बन गई। लेकिन देखना तो ये होगा कि क्या भारत के साथ अमेरिका लगातार ऐसी डील करके रूस को जटका देगा। आप अपनी राय कोमेंट बोक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और इस वीडियो को शेर करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।